तो टीएसजी वाले सेट से करेक्शन स्टार्ट करते हैं बच्चों। हमने पहला क्वेश्चन थ्योरी का था, ऑलरेडी डन है ये। Second has already been checked, third भी हो चुका है। मैं उस सीक्वेंस में चेक करूँगा जिस सीक्वेंस में क्वेश्चंस दिए हैं, ना कि उस सीक्वेंस में जिस सीक्वेंस में मैंने होमवर्क दिया था। तो थोड़ा सा आपको डिस्टर्बेंस होगा, आगे पीछे पेज पलट लीजिएगा। चलिए question number six children, this has been checked I suppose.
Yes, sir.
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन भी चेक हो चुका है हमारा, एट भी हो चुका है बच्चों, बैट बॉल भी हो चुका है, टेन भी हो चुका है, इलेवन भी हो चुका है, ट्वेल्व भी चेक कर चुके हैं, thirteen fourteen we have checked, fifteen नहीं चेक हुआ शायद, फिफ्टीन नहीं चेक हुआ, नहीं फिफ्टीन नहीं हुआ, नहीं हुआ, नहीं हुआ है भाई, दिया था इस सीक्वेंस में।
Yes. Yes, sir. Yes.
फिफ्टीन में आफ्टर चार्जिंग सैलरी था, मैंने बोला था जब पढ़ाऊँगा तो चेक करूँगा, मेरे को याद रहता है, मेरी शक्ल पे मत जाइए, शक्ल से बेवकूफ हूँ, इंटेलिजेंट। सबसे पहले लिखेंगे आप by PL net profit brought down inner column में टू फोर्टी और प्लस कर देंगे सैलरी चिल्ड्रन, वैल्यू इज सिक्स थाउजेंड, तो आउटर कॉलम में कितना आ जाएगा two forty six. To interest on capital आप लिखेंगे फोर्टी थाउजेंड और थर्टी थाउजेंड। टू सैलरी आप लिखेंगे, सॉरी चिल्ड्रन ये थ्री लैक्स आएगा, थ्री लैक्स आएगा बच्चों, वेरी सॉरी मैंने गलती से छह हजार लिख दिया था, ठीक है, दिस इज थ्री लैक्स और बस, और तो कुछ आएगा नहीं, दैट्स इट। तो credit side is three lakh and debit is seventy, two lakh thirty thousand is your divisible profit, three two two में बांट दीजिए, बढ़ जाएगा एक्स और वाई में। चलिए प्रेम एंड मनोज हो चुका है, अटल एंड मिथुन हो चुका है, Reema and Seema have we check this?
नहीं
नहीं किया, चेक करिए। फर्म को लॉस हो गया है बच्चों, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। यहाँ पे लिखा है कि सैलरी मिलनी है पंद्रह हजार की, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पांच परसेंट, ड्रॉइंग्स में इंटरेस्ट है दस percent, capital five lakh and drawing is sixty thousand. क्या यहाँ पे कुछ लिखा है कि interest on capital is to be allowed even if the firm suffers loss?
No, sir.
क्या लिखा है salary is to be given even if the firm suffers loss? तो अब यहाँ पे कंफ्यूजन है कि आप इसे चार्ज मानेंगे या अप्रोप्रिएशन। आई रिपीट, चार्ज मानेंगे या अप्रोप्रिएशन। तो in the absence of any information क्या मानना है आपको? अप्रोप्रिएशन। तो you suffered what children? Loss. Interest on drawings अगर आप ऐड कर भी लें बारह हजार रुपए, तब भी आपका लॉस कितना होगा चिल्ड्रन? एटी एट। तो ना हम सैलरी देंगे और ना हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे। तो सर कैसे बनाएँगे इसको? अप्रोप्रिएशन में लिखेंगे to PL net loss one lakh by interest on drawing for Reema and Seema. Sixty thousand का टेन परसेंट होता है सिक्स थाउजेंड बच्चों, हाफ ईयर के लिए थ्री थ्री आएगा, sorry not twelve, six thousand.
फाइनली आपका लॉस आ जाएगा 94,000 by Rima's capital by Seema's capital. Back answers में यही वैल्यू दी है लॉस की 94। सैलरी तो नहीं डेबिट कर दिया। ये चीज याद रखनी है, बच्चे भूल जाते हैं इसको। हाँ, इक्वल है तो 47 47। Please mark this question very important because students are used to prepare PL appropriation in the natural way, क्योंकि हर जगह तो प्रॉफिट होता था और इतना ज्यादा होता था कि ये सब कुछ देने लेने के बाद भी आपका प्रॉफिट बचता था। तो आप इस चीज को एक use to taken for granted मानते हैं कि भाई ये वैल्यू कभी कम होगी ही नहीं, और आप दनादन दनादन दिए जाते हैं इन सब चीजों को। तो ये चीज हमेशा याद रखिएगा, जब तक ये ना लिख के आए it is treated as a charge और it is allowed even if the firm suffers loss. आप उसको अप्रोप्रिएशन की तरह मानेंगे। लॉस होगा तो नमस्कार, प्रॉफिट कम होगा तो रेशियो में डिवाइड कर देंगे। एक दिन हमारे रचित भाई ने बात पूछी भी थी और मैं बता भी देता हूँ। मान लीजिए बच्चों रीमा का और सीमा का इंटरेस्ट जो है that is 5 लाख की कैपिटल के हिसाब से कितना कितना है, 50-50। दोनों की जो सैलरी है बच्चों, मान लीजिए 15,000 रुपए पर मंथ के हिसाब से साल भर की सैलरी कितनी हो गई, 180 एंड 180। अगर क्वेश्चन आपको नेट प्रॉफिट 2 लाख रुपए भी दे देता तो क्या आपके पास 4,60,000 रुपए का खर्चा इन सब चीजों को झेलने के लिए प्रॉफिट सफिशिएंट है बच्चों? नो। तो सर क्या करते? This 2 lakh would have been divided in the ratio of interest on capital is to salary. थोड़ा तमीज से बोलिए, in the ratio of Rima's interest on capital, Seema's interest on capital, Rima's salary and Seema's salary. मतलब sir 50,000 is to 50,000 is to 1.8 lakh is to 1.8 lakh. इस रेशियो में आपका 2 लाख रुपए डिवाइड होगा। Is that understood well? ऐसे क्वेश्चन बोर्ड एमसीक्यू में पूछ चुका है, बट पूरे पूरे आज तक नहीं पूछे गए हैं। Okay, Bhanu and Pratap check कर लीजिए बच्चों, आपको एग्जाम्पल नोटिफाई करना है तो कर सकते हैं। फिक्स्ड कैपिटल है बच्चों 8 लाख और 10 लाख, ड्रॉइंग्स है 50,000 और 1 लाख। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के आगे एक वर्ड लिखा है children, and what is that? Charge. तो आप मेरे को बताएँगे 8 लाख का 10% इज 80,000 एंड 10 लाख का 10% is 1 lakh. Interest on drawings is 2500 children and 5000। समझ गए इस बात को? अब आप पीएल अप्रोप्रिएशन बनाएँगे by PL net profit brought down, how much children? 1,20,000 to interest on capital, और इसके बाद लिखेंगे by interest on drawings. Bhanu and Pratap दोनों का मिला के आ जाएगा बच्चों 12,000।
पांच सौ। क्लियर है कैसे आया? पचास हजार का दस परसेंट पांच हजार, आधा कर दीजिए। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दोनों पार्टनर्स का मिला के भानु एंड प्रताप कितना आ जाएगा? One lakh eighty thousand. Sorry children, interest on drawing पंद्रह परसेंट है, sorry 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 very sorry. तो ये आ जाएगा thirty seven fifty and this would be seventy five hundred, ग्यारह दो सौ पचास।
फाइव हंड्रेड आएगा।
क्यों?
बानू का सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आएगा और प्रताप का फिफ्टीन थाउजेंड आएगा।
हाँ, ओ फिफ्टीन थाउजेंड क्यों आएगा? नहीं ठीक लिखा था मैंने। पचास हजार रुपए ड्रॉइंग्स है, फिफ्टीन परसेंट पर एनम है। क्या आपको डेट बताई गई है कब निकाला गया है? तो हाफ करेंगे ना, तो एक लाख का पंद्रह परसेंट पंद्रह हजार, तो आधा कितना होगा? सेवेंटी फाइव हंड्रेड। गुमराह कर रहे हैं लोग मेरे को। Seventy five hundred for Pratap. Bhanu का तीन हजार सात सौ पचास है, पचास हजार का पंद्रह परसेंट साढ़े सात हजार, उसको आधा कर दीजिए आप तो थर्टी सेवन फिफ्टी आएगा, तो ग्यारह हजार दो सौ पचास रुपए आ जाएंगे। ठीक, फाइनली आपका लॉस आएगा बच्चों, क्रेडिट साइड पे शॉर्ट है, पार्टनर्स बेयर कर लेंगे। तो mark question number eighteen and nineteen very important, और ये जो एग्जाम्पल मैंने मार्क किया बच्चों ये जरूर मार्क करिएगा। लीक कर गई इंक, चलिए ज्यादा खा लिया था, चलिए ये एग्जाम्पल जरूर मार्क करिएगा चिल्ड्रन, रेशियो में डिवाइड करने वाला। गॉट it? चलें आगे, चलिए लेट्स कंटिन्यू। ट्वेंटियथ हो चुका है बच्चों, ट्वेंटी फर्स्ट करना है हमको। कैपिटल पे इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे for Kamal and for Kapil. इन्होंने बिजनेस स्टार्ट किया चिल्ड्रन फर्स्ट अप्रैल 2000, एक मिनट स्टोरी में ट्विस्ट आ गया है, क्या ट्विस्ट है ध्यान से सुनिएगा। फाइव लाख की कैपिटल किस डेट को है बच्चों? Thirty first March 2019। Kamal introduced a capital of how much on which date children? First October. और कपिल ने कितना विड्रॉ कर लिया? One lakh on first October. तो यहां लिख देते हैं first April 2019। What was the capital of Kamal children? Five lakh. Is that clear? And इसकी भी कितनी है?
Five
Five lakh. Thereafter first October 19 को क्या हरकत हुई है? कमल ने इंट्रोड्यूस किया वन लाख, तो इसकी कैपिटल कितनी हो गई? सिक्स लाख। और कपिल ने विड्रॉ कर लिया तो इसकी कैपिटल कितनी हो गई? Four lakh. April, May, June, July, August, September, six months and six months, six months and six months, five six the thirty, six six the thirty six. इसका प्रोडक्ट आएगा सिक्सटी सिक्स लाख का। कितना आएगा चलन? और इसका प्रोडक्ट आएगा thirty and twenty four, fifty four lakhs का। तो how to calculate? Sixty six lakh Rate of interest is ten percent into one by twelve, and for this partner it is fifty four lakh into ten percent into one by twelve. कुछ बेवकूफों ने पाँच लाख रुपए पे छह महीने का इंटरेस्ट और छह लाख रुपए पे छह महीने का इंटरेस्ट कैलकुलेट किया होगा और दोनों को जोड़ दिया होगा। फिर वैसे ही कुछ बेवकूफों ने पाँच लाख रुपए पे छह महीने का इंटरेस्ट और चार लाख रुपए पे छह महीने का इंटरेस्ट कैलकुलेट करके जोड़ दिया होगा, क्योंकि उन्होंने बुक के इलस्ट्रेशन से क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। आपने दो बार फॉर्मूला लगाया, आपका टाइम बर्बाद होगा। इट इज बेटर कि आप प्रोडक्ट मेथड यूज करें, टाइम बचेगा चिल्ड्रन। वन टू वन टू कट गया चिल्ड्रन, ऐसे ही जीरो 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 कट गया। गेट मी द आंसर, आ जाएगा सबका आंसर, आंसर आ जाएगा भाई। कितना आएगा, let's see, those who have calculated can answer, बाकी मौज करें। Into ten into one upon hundred into twelve, पचपन हजार रुपए तो कमल का आएगा। Fifty four lakh into ten into one upon hundred into twelve, forty five thousand for Kapil. Story में ट्विस्ट है, कितना प्रॉफिट है चिल्ड्रन? सिक्स लाख। दे सकते हैं दोनों का इंटरेस्ट की नहीं? बट अगर ये प्रॉफिट में साठ हजार कर देता तो क्या आप इंटरेस्ट दे पाते? बिल्कुल, अगर चार्ज होता तो। अप्रोप्रिएशन है तो रेशियो में डिवाइड करना पड़ता। चाहे तो आप पचपन हजार और पैंतालीस हजार का रेशियो बना लीजिए, चाहे तो आप सिक्सटी सिक्स लाख और फिफ्टी फोर लाख का रेशियो बना लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। गीतिका जी, तुषार जी, वान्या जी, कोई query?
No, sir.
On the hot seat any query? चलिए, और बाकी जिन्होंने होमवर्क नहीं किया बिल्कुल टेंशन ना लें, आराम से पाँच अटेम्प्ट्स मिलते हैं एग्जाम देने के लिए सीबीएसई वालों को, तीन अटेम्प्ट्स आईएससी वालों को, एक ही रजिस्ट्रेशन फीस में, क्योंकि सब अगर पढ़ लेंगे तो फिर प्रॉब्लम आ जाएगी। प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, ये सब कहाँ से मिलेंगे सोसाइटी को। चलिए, कैपिटल ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च दो लाख है, करंट अकाउंट पचास और पच्चीस, इंटरेस्ट पांच परसेंट, प्रॉफिट तीन लाख। बड़ा आसान क्वेश्चन है। Interest on capital account debit दो लाख पे पांच परसेंट इज दस दस हजार, पीएल अप्रोप्रिएशन टू आईओसी बीस हजार आ जाएगा, करंट अकाउंट पे कोई इंटरेस्ट है नहीं, दो लाख अस्सी हजार का प्रॉफिट बच जाएगा। इजी। चलिए, अनीता एंड अंकिता कर चुके हैं हम लोग बच्चों, आशीष एंड आकाश भी कर चुके हैं, नहीं ये नहीं किया था, no this was not done. चलिए, अब यहाँ पे लिखा है Ashish and Akash are partners, capital account at credit balance of five lakh and six lakh. किस डेट को बच्चों? थर्टी फर्स्ट मार्च को। आफ्टर, ध्यान से सुनिएगा, क्या मैंने लास्ट लेक्चर में आपको ओपनिंग कैपिटल कैलकुलेट करना सिखाया था बच्चों? क्या ओपनिंग कैपिटल का कोई कैलकुलेशन सिखाया था? क्या लास्ट लेक्चर में भाई ओपनिंग कैपिटल का कोई कैलकुलेशन सिखाया गया था? नो। लिखना स्टार्ट करें अपनी क्लास वर्क कॉपी में। Computation of opening capitals.
चलिए कैसे कैलकुलेट करेंगे? Single entry system class 11 का सबको याद होना चाहिए। आप सबसे पहले लिखते थे capital at the end, but मैं डेलिबरेटली लिखूँगा capital at the start. Thereafter children आप प्लस करेंगे इंट्रोडक्शंस, आप प्लस करेंगे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, आप प्लस करेंगे profit. Subsequently you will be subtracting withdrawal of capital, you will be subtracting drawings, interest on drawings and loss. और उसके बाद जो आपका आंसर आएगा that will be capital at the end. ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे। अगर आपको बच्चों मैं कैपिटल एट द एंड बता दूँ, I repeat children, if I give you capital at the end, नजर आ रहा है सबको? Blue question mark. Capital at the end बता दूँ, withdrawal, drawings, interest on drawing, loss बता दूँ, interest on capital, introduction, profit बता दूँ, क्या यहाँ तक क्लाइंब अप करके एवरेस्ट को जीतना कोई मुश्किल है? चले जाएँगे रिवर्स लॉजिक में। एक तरीका और है, कैपिटल अकाउंट बना लीजिए, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन खाली छोड़ दीजिए क्योंकि आपको वैल्यू नहीं पता है। By interest on capital, by salary commission वगैरह सब लिख लीजिए। डेबिट में टू ड्रॉइंग्स और इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स और बैलेंस कैरी डाउन लिख दीजिए। जो क्रेडिट में टॉप में शॉर्टेज आएगी, what will be that children? Capital at the start. चलिए एक दो चीजें और भी लिख लें आप यहाँ पे ओब्लिक करके चिल्ड्रन, सैलरी एंड कमीशन। समझ में आ गई बात? Do it fast. तो this composition is to be followed है children. Capital at the end is given 5 lakh and 6 lakh, और ये कैपिटल तब आ रहा है जब आप ड्रॉइंग्स को डेबिट कर चुके हैं। So this will be helpful to find out कि आशीष और आकाश की कैपिटल कितनी है। इसे एक्स, इसे वाई मान लें चिल्ड्रन। और ड्रॉइंग्स की वैल्यू को आप ओपनिंग कैपिटल में क्या करते थे? Minus, this is 1.5 lakhs and how much? 1 lakh. And finally we get closing capital of how much children? 5 lakh and 6 lakh. तो x में 1.5 लाख माइनस किया तो 5 लाख आया। What would have been the value of x?
Six point five lakhs. Y में एक लाख माइनस किया तो छह लाख आया, क्या रही होगी वाई की वैल्यू? सेवन लाख की ओपनिंग कैपिटल है, तो इंटरेस्ट इसका आ जाएगा बच्चों सिक्सटी फाइव थाउजेंड और इसका कितना आ जाएगा? सेवेंटी थाउजेंड। समझ में आ गया? आप लोगों ने हो सकता है फाइव लाख और सिक्स लाख पे कैलकुलेट कर लिया होगा तो आंसर मिसमैच कर रहा होगा। तो डेट देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, thirty first March, year end में कैपिटल बताया जा रहा है। समझ गए? एंट्री हो जाएगी सबकी। Interest on capital account debit to Ashish capital sixty five to Akash capital seventy, PL appropriation to interest one thirty five. Difficult? चलें आगे। और उसके बाद पहली entry PL to PL appropriation five lakh, एक पैंतीस इंटरेस्ट चला गया तो तीन लाख पैंसठ हजार प्रॉफिट बचेगा। PL appropriation account debit three sixty five to Ashish capital to Akash capital. Naresh and Sukhesh, so called, यहाँ पे एक दो चीजें जरा इंपॉर्टेंट हैं जो आपको ध्यान देनी है, ध्यान से सुनिएगा। It says Naresh and Sukhesh are partners with capitals of how much children? Three lakh. किस डेट को है ये कैपिटल थ्री लाख की? Thirty first March. Naresh had withdrawn fifty thousand against capital, मतलब ये पैसा उसने कैपिटल से निकाला है अपनी, and rupees one lakh drawn against profit. तो सर ये क्या है? This is simply your drawings जिसपे आप इंटरेस्ट वगैरह चार्ज करते हो। Sukesh has also drawings of one lakh. तो आपको ये क्लियर हो गया कि सुकेश की कैपिटल तो ईयर के एंड में तीन लाख की थी, साथ में भी, ईयर के स्टार्ट में भी तीन लाख रही होगी क्योंकि उसने कुछ घचड़ पचड़ नहीं किया। नरेश ने कैपिटल से अपनी पचास हजार निकाला और एक लाख इसके अलावा निकाला, तो ये वाला जो एक लाख रुपए है चिल्ड्रन, ये नरेश कल को वापस लेके आएगा, बट ये फिफ्टी थाउजेंड तब तक वापस नहीं लाएगा जब तक फिर से अग्रीमेंट होगा नहीं। तो आपको ओपनिंग कैपिटल निकालनी पड़ेगी। तो इफ आई से कि थ्री लाख रुपीज फिफ्टी निकालने के बाद है, पहले कितना रहा होगा? थ्री फिफ्टी, और इसकी कैपिटल कितनी रही होगी? Three lakh. So three fifty का ten percent is thirty five thousand and three lakh का ten percent is thirty thousand rupees. नहीं समझे बात को? समझ गए? Any doubts? Many doubts? Clearly understood? चलिए, बस प्रॉफिट दिया हुआ है। पहली entry PL to PL appropriation, interest on capital to Naresh capital to Sukesh capital sixty five thirty five thirty, PL appropriation to interest on capital sixty five, एक लाख पैंतीस हजार का प्रॉफिट आपका बचेगा। PL appropriation to Naresh capital to Sukesh capital one thirty five को बांट लीजिए। Then Jay and Vijay, लेबोरेटरी इक्विपमेंट्स, कैपिटल है अस्सी हजार, पचास हजार, partnership deed provides interest nine percent, profit seven eight double zero. दिमाग की बत्ती जलाएं मेंटोस खाए बगैर। Nine percent of eighty thousand is what? Seventy two hundred, and nine percent of fifty thousand is what? Forty five hundred. सात चार ग्यारह, ग्यारह हजार सात सौ रुपए दोनों का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है बच्चों। What is mentioned here? Is it mentioned that it is to be considered as a charge? No. तो आप बच्चों एट इज टू फाइव या seventy two is to forty five के रेशियो में इस सेवेंटी एट हंड्रेड को डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि हमारे पास सफिशिएंट प्रॉफिट नहीं है। तो पहली एंट्री सीधे अप्रोप्रिएशन बनाना है। By PL net profit brought down seventy eight hundred to interest on capital for Jay and Vijay. Divide कर दीजिए सेवेंटी एट हंड्रेड रुपीज को चलो एट इज टू फाइव, ये आ जाएगा forty eight hundred and three thousand. Mark this question is important. इतने मजेदार क्वेश्चंस आपको मैं चैलेंज करता हूँ डीके गोयल में भी नहीं मिलेंगे, क्योंकि वहां पे तो हेडिंग डाल दी टॉपिक की, बच्चा रोबोट है, अच्छा यहाँ पे यही करना है, यहाँ पे अकल लगानी है, सब जम्बल्ड अप है। ओके, तो डीके गोयल इज गैया के लिए भूसा, इंसान के लिए दाल चावल, एंड ये इंटेलिजेंट लोगों के लिए भूसा और दाल चावल। You have to decide what suits you the best. चलिए, नीलकंठ महादेव बड़ा इंपॉर्टेंट मंदिर है, जाना चाहिए आपको, ऋषिकेश से सत्ताईस किलोमीटर दूर। थर्टी फर्स्ट मार्च की बैलेंस शीट में कैपिटल दोनों लोगों की कितनी नजर आ रही है बच्चों? टेन लाख। प्रॉफिट नाइनटीन ट्वेंटी का है, मतलब करंट ईयर का। अगर अलग से पड़ा है तो इसका मतलब यह भी डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुआ। ड्यूरिंग द ईयर महादेव की ड्रॉइंग कितनी थी बच्चों? थर्टी थाउजेंड। और प्रॉफिट थर्टी फर्स्ट मार्च को यहां कितना नजर आ रहा है? टेन लाख। तो सर यहां पे एट लाख है, इसका क्या मतलब हुआ? इसका यह मतलब हुआ कि दो लाख रुपए का प्रॉफिट पार्टनर्स ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं। कैसे पता चला सर? मम्मी कह रही है कि पांच लीटर कोल्ड ड्रिंक आई थी घर में, गेस्ट कोई आया नहीं, साढ़े चार लीटर बची है, कौन पिया कोल्ड ड्रिंक? हम खुद ही पी लिए थे। समझ में आया? चोरी पकड़ी गई। तो अब यहाँ पे थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी का प्रॉफिट कितना नजर आ रहा है बच्चों? टेन लाख। और ये भी तो करंट ईयर है नाइनटीन ट्वेंटी, जो ईयर एंड हुआ थर्टी फर्स्ट मार्च को, definitely it would have started when children? First April. तो ये भी प्रॉफिट करंट ईयर का और ये लास्ट वाला भी करंट ईयर का, तो इसका मतलब टू लाख रुपए का प्रॉफिट बढ़ चुका है। कुछ बच्चे बोलेंगे सर ये नहीं अज्यूम कर सकते कि रिजर्व में ट्रांसफर किया था। बिल्कुल कर सकते हैं। अगर ये अजम्पशन होता बच्चों तो कहीं ना कहीं जनरल रिजर्व होता। सर अगर सो कॉल्ड करंट अकाउंट है, मतलब मेथड फिक्स्ड है, तो प्रॉफिट कहाँ गया होगा? करंट अकाउंट में गया होगा, ना कि कैपिटल में। तो ये कैपिटल ओरिजिनली वही है जो इन्होंने कंट्रीब्यूट की थी। इसमें किसी भी तरह का एरर आपको करेक्ट करने के लिए रेक्टिफाई नहीं करना है। फिक्स मेथड है, दो लाख रुपए का प्रॉफिट करंट अकाउंट में ही बटा होगा, वैल्यू भी मिसमैच कर रही है। समझ में आ गया? तो बड़े ही धमाकेदार क्वेश्चंस होते हैं, इसीलिए मैं ये वाली बुक जरूर बोलता हूँ बच्चों को सॉल्व करने के लिए। चले आगे बच्चों, तो पांच परसेंट निकाल लीजिए, दस लाख का कितना आ जाएगा बच्चों? Fifty thousand and fifty thousand. बस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल निकालना था। Got it clear? Is it matching with the answer at the back children और इट इज not matching? आ रहा है पचास पचास हजार पक्का? एक बार चेक कर लूं, मेरे को विश्वास कम है लोगों पे, एक बार चेक कर लें जरा। ट्वेंटी सेवन, हाँ पचास पचास हजार आ रहा है। चलिए, तो कॉन्सेप्ट एकदम स्ट्रांग रखिए बच्चों, सारे आंसर आएंगे। कौन सा क्वेश्चन था भाई? नीलकंठ महादेव। चलिए, लॉन्ग एंड शॉर्ट। चलिए बच्चों, आपने हिटलर का नाम सुना था? सोच लॉन्ग थी, हाइट शॉर्ट थी। चलिए, बैलेंस शीट किस डेट की है बच्चों? Thirty first March. During the year long ने कितना पैसा निकाला और शॉर्ट ने फिफ्टी। क्या कहीं लिखा है कि कैपिटल से निकाला गया है पैसा? नो। तो ये सिंपल ड्राइंग्स हैं, ये वो कैपिटल वाला ड्राइंग, मतलब कैपिटल विड्रॉ नहीं है। कितने का प्रॉफिट कमाया बच्चों? वन फिफ्टी। और उसमें से रिजर्व में कितना ट्रांसफर कर दिया? समझ में आ गया? सर एलियन की टोपी लग रही है। तो ये एक लाख वही है। अभी भी और हमारे पास कितना प्रॉफिट है चिल्ड्रन? फिफ्टी थाउजेंड। प्री अज्यूम कि ये पैसा किन लोगों ने बांट लिया होगा? लॉन्ग एंड शॉर्ट। सर आप इतना कॉन्फिडेंटली कैसे झूठ बोल सकते हैं? मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, कहीं अगर वो है ही नहीं तो ऑब्वियस सी बात है कैपिटल अकाउंट में क्या होगा। Sir last time why did you say कि वो करंट में गया? अरे करंट अकाउंट नजर आ रहा था, फिक्स मेथड था, क्या यहाँ पे करंट अकाउंट नजर आ रहा है? नो। तो लॉन्ग को सो कॉल्ड एक लाख बीस हजार रुपए बैलेंस शीट में और शॉर्ट के लिए एक चालीस बैलेंस शीट में। कैपिटल नजर आ रही है बच्चों सबको? कैपिटल नजर आ रही है? स्टार्टिंग में कितनी कैपिटल थी हमें नहीं पता, हमने ड्राइंग्स भी की जो हमारी कैपिटल को कम कर चुकी है और हमने प्रॉफिट भी बांटा जो हमारी कैपिटल को बच्चों बढ़ा चुका है। और ये सारी कारस्तानी करने के बाद what is the closing capital that we have children? 120 and 140।
One forty.
Opening कितनी थी सिर्फ थोड़ी देर में आप जानेंगे, अभी भगवान जानते हैं। कितना ड्राइंग्स था चिल्ड्रन लॉन्ग का?
फोर्टी थाउजेंड और शॉर्ट का कितना था? फिफ्टी थाउजेंड पचास हजार का प्रॉफिट अलग से पड़ा है जो डिस्ट्रीब्यूट हुआ होगा दोनों में। Profit sharing ratio is not given children कितना कितना प्रॉफिट बटा होगा? इक्वली। समझ में आ गया? तो कैपिटल में forty minus twenty five plus, तो आंसर कितना आ रहा है? वन ट्वेंटी। उल्टा चले, one twenty plus forty is how much children? Maths के हिसाब से बताना है। एक लाख बीस हजार और चालीस हजार कितना होता है? एक साठ, उसमें से पच्चीस हटा दो, one thirty five is the capital of Long. एक चालीस में पच्चीस को जोड़ो, सॉरी पचास को जोड़ो, वन नाइनटी, पच्चीस छोड़ो, one sixty five. This is the capital for mister Short. इस पे आठ आठ परसेंट निकाल लीजिएगा। गॉट it clear? तो इस वर्किंग को लिख लें, ये आंसर गलत होगा आपका। Moli and Bholi, when there is no agreement except for interest on capital, मतलब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के लिए अग्रीमेंट है और किसी चीज के लिए नहीं है। Six percent of twenty thousand is twelve hundred and here it is six hundred. Total कितना हो गया बच्चों? एटीन हंड्रेड। समझ गए? How much profit do we have? Fifteen hundred. क्या हम पूरा इंटरेस्ट दे सकते हैं बच्चों? नो। तो by PL net profit brought down fifteen hundred to interest on capital for Moli and Bholi. आप इसको टू इस टू वन में डिवाइड कर दीजिए, thousand and five hundred, it becomes fifteen hundred. Interest on capital को चार्ज मानना है, no problem. By PL fifteen hundred to interest on capital for Moli and Bholi, it's twelve hundred and six hundred, total would be eighteen hundred. By Moli's capital by Bholi's capital, three hundred rupees का लॉस आएगा चिल्ड्रन, वन ट्वेंटी और one eighty if I am not wrong. समझ में आ गया? चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी, अमित एंड भ्रमित, किसको भ्रमित कर रहे हैं लोग? पंद्रह लाख और नौ लाख इनकी कैपिटल थी, अक्टूबर में डिसाइड किया कि इनकी कैपिटल कितनी होनी चाहिए, ट्वेल्व लाख। ऑटोमेटिक अप्रोच, ये थ्री लाख विड्रॉ करेंगे बच्चों और ये थ्री लाख कंट्रीब्यूट। मतलब सर करना क्या है, आसान है। अप्रैल फर्स्ट भ्रमित और इनकी कैपिटल कितनी थी चिल्ड्रन, fifteen lakh and nine lakh. On October first दोनों ने डिसाइड किया कि इनकी कैपिटल कितनी कितनी हो जाएगी, ट्वेल्व लाख। सिक्स और सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे चिल्ड्रन, 15 लाख को 6 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? 90 लाख, और ये आएगा 72 लाख। 1 करोड़ 62 लाख टोटल प्रोडक्ट हो गया। और ये भी अगेन चिल्ड्रन 9 इंटू 6 कितना हो जाएगा? 54 लाख एंड 12 6 72, 6 12, एक करोड़ छब्बीस लाख इसका टोटल प्रोडक्ट आ जाएगा। निकाल लेंगे इंटरेस्ट। ये इंपॉर्टेंट उतना ज्यादा नहीं है जितना वो इंपॉर्टेंट है जो आप बताने जा रहा हूं। कैपिटल अकाउंट अगर इस क्वेश्चन में पूछा जाता बच्चों, first and foremost people would have mentioned by balance brought down. जिसने अपनी कैपिटल एड ऑन की उसके लिए आप लिखेंगे बाय बैंक, जर्नल एंट्री है बैंक टू कैपिटल। और जिसने 3 लाख रुपए निकाले, don't write to drawings, capital withdrawn है, एंट्री होगी कैपिटल टू बैंक। तो पैसा लाने की एंट्री बैंक टू कैपिटल, तो निकालने की कैपिटल टू बैंक। समझ गए इस बात को? चलिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। 4,80,000 का प्रॉफिट है, 1,20,000 रुपए अमर और भानु को सैलरी मिल रही है, प्रॉफिट कितना मिलेगा भाई? आप सो कॉल्ड 240 लेस कर दीजिए तो प्रॉफिट बचेगा 2,40,000। तीन पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे हाउ मच? 80 ईच। अगर अप्रोप्रिएशन बना के किया है तो by PL net profit brought down 480, to salary 120, 120 outer column में 240, then to Amar's capital, to Bhanu's capital, to Charu's capital 80 each. 32 children. By PL net profit brought down 110, to commission for A children it is 11,000. 99 profit बढ़ जाएगा जो two is to two is to one में डिस्ट्रीब्यूट होगा। आगे आंसर ये 10% net profit after charging. By PL net profit brought down 220 children. How to calculate commission? 220 into 10 upon 110. कितनी आएगी वैल्यू? 20,000। सही है। A, B, C, D are partners in a firm. Profit sharing ratio is four is to three is to two is to one. 180 का नेट प्रॉफिट है और कमीशन है 20%। चेक करिए हाउ टू डू दिस। सबसे पहले आप लिखेंगे by PL net profit brought down how much? 180. To commission dash A dash B dash C and dash D. 20% commission कैसे कैलकुलेट होगी? 180 into 20 by 120. 30,000 आएगी चलन कमीशन। आंसर 30 नहीं आ रहा, 30 आ रहा ना। इसको four is to three is to two is to one में डिवाइड कर दीजिए, चार तीन सात दो नौ एक दस, तो डी की कमीशन 3,000, इसकी कमीशन आएगी 6,000, इसकी आएगी 9,000 और इसकी आ जाएगी बच्चों क्यों? अच्छा सॉरी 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 सॉरी, मैंने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में बांट दिया। It was to be distributed in this ratio. तीन दो पांच दो सात तीन दस, तीन हजार, six nine six nine children. और प्रॉफिट बचेगा 150, प्रॉफिट बचेगा To A's capital, to B's capital, to C's capital, to D's capital. D का प्रॉफिट का शेयर पंद्रह हजार, सी का आएगा चिल्ड्रन थर्टी थाउजेंड, बी का आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड और ए का कितना आ जाएगा? सिक्सटी थाउजेंड। समझ गए? चलिए question number thirty five, by PL net profit brought down four twenty, salary X को मिलेगी दस हजार, तो आप लिखेंगे to salary for X, how much? Ten. Commission ten percent net profit after salary but before charging commission, तो फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड में आप माइनस करेंगे वन ट्वेंटी। हाँ तो मैं क्या कह रहा हूँ कि पर एनम है, मैंने बस बोला टू सैलरी लिखेंगे टेन थाउजेंड इंटू ट्वेल्व, यहाँ पे देखिए वन ट्वेंटी तो लेस किया है, पूरे होशोबाद में पढ़ा रहा हूँ, परेशान मत होइए। कितना बचेगा बच्चों? Three lakh into ten by hundred, it's thirty thousand. Y को पच्चीस हजार पर एनम सैलरी है, तो इसके लिए भी टू सैलरी पच्चीस हजार, ten percent on net profit after charging all commission. तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? फोर लाख ट्वेंटी थाउजेंड बच्चों माइनस करेंगे दोनों की salary one lakh forty five thousand minus करेंगे one lakh twenty thousand divided by कितने परसेंट है? हंड्रेड टेन इंटू टेन। क्या वैल्यू आएगी बताइए जरा। फोर ट्वेंटी में वन ट्वेंटी गया तो बचा थ्री लाख, थ्री लाख में वन फिफ्टी फाइव गया तो कितना बचा? एक तो लोगों की मैथ्स भी एकदम चाइना छाप है। वन फोर्टी फाइव क्या आएगी वैल्यू? कमीशन क्या आएगा भाई? जिन्होंने होमवर्क किया बताएं, बाकी तो कंपार्टमेंट के लिए तैयारी कर रहे हैं। तेरह हजार एक सौ इक्यासी रुपए, एक सौ बयासी कर लीजिए। एक मिनट, थ्री लाख था उसमें से माइनस कर दिया वन फोर्टी फाइव, हाँ वन फिफ्टी फाइव आएगा, sorry, one fifty five into ten, fourteen thousand ninety one children. Commission is one four zero nine one. आगे आंसर। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग से सारे क्वेश्चन हम चेक कर चुके हैं चिल्ड्रन, थर्टी सिक्स से लेकर फोर्टी थ्री तक। आइए सीधे फोर्टी फोर चेक्ड है, फोर्टी फाइव भी चेक्ड है, फोर्टी सिक्स चेक्ड है, फोर्टी सेवन चेक करिए। What is the amount of profit given to us? पचास हजार। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आएगा ए का तीन हजार और बी का चलन Eighteen hundred.
Eighteen hundred.
दो प्रतिशत कमीशन है टर्नओवर पे और टर्नओवर कितना है?
Three lakh.
तीन लाख। तीन लाख का दो परसेंट कितना होता है चलन? छह हजार। सैलरी भी मिलेगी इसको छह हजार। पांच परसेंट प्रॉफिट कैसे मिलना है children? After deduction of all expenses. तो पचास हजार रुपए में आप माइनस करेंगे फोर्टी एट हंड्रेड का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, बारह हजार रुपए मिला के इन दोनों को मैंने एक साथ लिख दिया। जरा बताइए वैल्यू क्या आएगी?
फिफ्टी में ट्वेल्व गया बचा थर्टी एट, थर्टी एट में फोर गया बचा thirty four, thirty three Two hundred into five upon hundred and five.
Two hundred.
Why hundred and five? क्योंकि लिखा है इंक्लूडिंग सच कमीशन, तो आफ्टर चार्जिंग का केस लग गया। समझे इस बात को? नहीं समझे? समझ गए? चलिए बस, और तो कुछ आएगा नहीं, that's it. Sajal and काजल है, कजल मत बोलिएगा। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पांच परसेंट, पच्चीस हजार और बीस हजार। Interest on loan for the whole year अठारह हजार आएगा बच्चों। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग तीन हजार एंड चौबीस सौ। कुछ महान आत्माओं ने फोर्टी एट हंड्रेड और सिक्स थाउजेंड लिख दिया होगा। And ten percent of the divisible profit is to be transfer to general reserve. तो चेक कर लीजिए प्रॉफिट कहाँ दिया था। हाँ, सात लाख दो हजार छह सौ। By PL net profit brought down सात लाख दो हजार छह सौ माइनस अठारह हजार रुपये। तो बच्चों सात लाख दो हजार छह सौ में जब आप एटीन थाउजेंड माइनस करेंगे तो क्या वैल्यू आएगी बाहर? Six eighty four six hundred. To interest on capital total is forty five thousand और उसके बाद बाय इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स तीन हजार और चौबीस सौ कितना हुआ? फिफ्टी फोर हंड्रेड चिल्ड्रन। तो आपका टोटल आ गया क्रेडिट साइड का how much? Six ninety. पैंतालीस हजार रुपए आपने इंटरेस्ट दे दिया, कोई सैलरी वगैरह तो नहीं है? नहीं है। तो बचेगा छह लाख पैंतालीस हजार, जिसका टेन परसेंट जनरल रिजर्व में चला जाएगा। That would come to sixty four thousand five hundred rupees. Easy. चलिए, अली एंड बहादुर, कैपिटल थी पच्चीस और बीस, ड्राइंग्स थी तीन हजार पांच सौ और दो हजार पांच सौ, profit before allowing interest on capital and annual salary was forty, ten percent, ये तो आसान है। By PL net profit brought down children forty, उसके बाद टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आप लिख देंगे बारह सौ पचास अली का, सॉरी हाँ अली का, और बहादुर का वन थाउजेंड, टोटल बाईस सौ पचास। और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी है? नहीं, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं है। टू सैलरी तीन हजार रुपए लिख देंगे। डिविजिबल प्रॉफिट कितना आएगा लेट्स सी, चालीस हजार में तीन हजार रुपए सैलरी चली गई और बाईस सौ पचास रुपए इंटरेस्ट चला गया। It is thirty four seven fifty, इसी का टेन परसेंट आएगा three four seven five, to general reserve, और वो माइनस करने के बाद डिविजिबल प्रॉफिट आएगा thirty one thousand two seventy five. Is everybody getting it? मतलब जिन्होंने सॉल्व किया है, बाकी जो कंपार्टमेंट की तैयारी में है, जिनको रिपीट करना है, वो तो बिल्कुल टेंशन नहीं ना।
नेक्स्ट फिफ्टी पचास हजार, तीस हजार कैपिटल, सैलरी है पच्चीस सौ, पांच परसेंट मैनेजर्स कमीशन, ठीक है, और profit before managers commission and rent was thirty nine thousand. तो आप लिखेंगे बाय पीएल, इनर कॉलम में how much चल रहा thirty nine thousand, less कर देंगे, कोई रेंट वगैरह भी है एम्प्लॉय को, कितना है ए का रेंट चौबीस हजार रुपए, तो लेस कर देंगे रेंट चौबीस, कितना बचेगा बच्चों पंद्रह हजार।
Thirty nine thousand.
लेस मैनेजर्स कमीशन पांच परसेंट देना है, बिफोर चार्जिंग ही है, तो कितना हो जाएगा पंद्रह सौ, नाइनटीन हंड्रेड क्यों होगा? यहाँ पे लिखा है five percent of net profit, तो नेट प्रॉफिट तो थर्टी नाइन माइनस चौबीस पंद्रह हजार होगा ना, थर्टी नाइन तो गलत नेट प्रॉफिट है आपका, आप तो रेंट भूले बैठे थे, तो जब चौबीस हजार का रेंट आप काट देंगे उसमें से, तब थर्टी नाइन में से ट्वेंटी फोर माइनस करके पंद्रह हजार आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो करेक्ट प्रॉफिट is fifteen thousand, जिसका फाइव परसेंट है टेन परसेंट है, five percent sorry, then it would be seven hundred and fifty rupees.
Five
तो ये आ जाएगा चौदह हजार दो सौ पचास। To interest on capital it is three thousand and eighteen hundred, debit में लिख लेंगे, आ जाएगा answer.
Yes, sir.
Next question number, by PL net profit brought down one seventy two.
Fifty one.
यहां पे लिखा है कि जो भी प्रॉफिट आएगा पहला बीस हजार कैपिटल के रेशियो में बटेगा, मतलब one is to one is to two, और उसका अगला तीस हजार किस रेशियो में बटेगा, five is to three is to two, और उसके बाद वाला किस रेशियो में बटेगा, one is to one is to one. चलिए, तो बस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ही लिखना है आपको, और तो कुछ है नहीं। तो by PL net profit brought down it was how much children,
One lakh twenty.
one seventy two, bracket में नेट प्रॉफिट ब्रॉट डाउन जरूर लिखिएगा। To interest on capital for A B and C, ये हो जाएगा बच्चों पांच हजार, पांच हजार और दस हजार, टोटल इज ट्वेंटी। अब जो आपका प्रॉफिट बचेगा children, that is how much, one fifty two. तो पहला बीस हजार किस रेशियो में बटेगा, one is to one is to two में, मतलब पांच हजार इसको, पांच हजार इसको और दस हजार इसको। अगला तीस हजार किस रेशियो में बटेगा, five is to three is to two, तो five plus three plus two कितना होता है, ten, thirty thousand upon ten is three thousand, तो सी को मिलेगा छह हजार, इसे मिलेगा नौ हजार, और पहले वाले को कितना मिलेगा, पंद्रह हजार।
Five.
तो आप एक लाख पचास हजार के प्रॉफिट की बात कर चुके हैं, अब कितना प्रॉफिट बच रहा है आपका, सॉरी एक लाख पचास हजार नहीं, सिर्फ पचास हजार। तो वन फिफ्टी टू आ रहा था प्रॉफिट चिल्ड्रन, माइनस कितना कर दिया हमने उसमें से, fifty, one lakh two thousand बचा। This will be divided equally, how much, thirty four each. तो पंद्रह और पांच बीस और चौंतीस, इसका प्रॉफिट कितना हो गया, fifty four, to B's capital to C's, पांच और नौ चौदह और चौंतीस, it is फोर्टी एट थाउज़ेंड और सी का दस और छह सोलह और चौंतीस it is fifty तो कैलकुलेशन तीन बार होगा, लिखना आपको एक ही बार में। इजी कोई क्वेरी इस पे? चलिए फिफ्टी टू चिल्ड्रन ये बहुत बड़ा क्वेश्चन लग रहा है सर। कोई बड़ा बड़ा क्वेश्चन नहीं है। क्वेश्चन जितना बड़ा होगा उतना आसान होगा, याद रखेंगे सब लोग। क्यों? It will have more and more information one by two three by ten by five ये कौन सा दलिदर तरीका है सर परेशान करने का? अरे कोई दलिदर तरीका नहीं है भाई। सबसे बड़ा डिनोमिनेटर क्या नज़र आ रहा है? टेन तो इसको फाइव बाय फाइव से मल्टीप्लाई कर दो और इसको टू बाय टू से। तो it is five is to three is to two इस पे इंटरेस्ट है पच्चीस सौ, इस पे इंटरेस्ट है पंद्रह सौ और इस पे आ जाएगा एक हज़ार। बी और सी की सैलरी कितनी है चिल्ड्रन फाइव थाउज़ेंड ए ने दस हज़ार रुपए निकाला बी और सी ने अपनी सैलरी भी निकाली और उसके साथ साथ और कितना पैसा निकाला? पच्चीस सौ और एक हज़ार। याद है आपको मैंने रेम्यूनरेशन विड्रॉन का एक केस पढ़ाया था? रेम्यूनरेशन विड्रॉन बाय पार्टनर तो जब आप कैपिटल अकाउंट बनाएँगे टू ड्रॉइंग्स आप लिखेंगे टू ड्रॉइंग्स ए के लिए तो टेन थाउज़ेंड आएगा बी को और सी को पाँच पाँच हज़ार सैलरी मिल रही है तो बी की ड्रॉइंग्स हो जाएँगी साढ़े सात हज़ार की और सी की जो ड्रॉइंग्स हो जाएँगी हो जाएँगी छह हज़ार की। सैलरी का पैसा ऐड करेंगे। बट अगर इंटरेस्ट चार्ज करने की बात आती है ड्रॉइंग्स पे children then it would be charge only on twenty five hundred and one thousand याद रहेगा सबको? चलिए तो by PL net profit brought down पैंतालीस हज़ार रुपए टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पच्चीस सौ, पंद्रह सौ और एक हज़ार। बस खत्म, बाकी तो कुछ था नहीं। ये तो करंट अकाउंट के बैलेंसेस है।
फिर और हम लोग सैलरी के साथ जो मनी निकाल रहे हैं
दैट्स इट हाँ टू सैलरी भी तो लिखना सॉरी टू सैलरी आप लिखेंगे बी और सी का पाँच पाँच हज़ार। ठीक है?
टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड और वन थाउज़ेंड उसको अलग से शो करना ज़रूरी है कि सब
नहीं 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 टू ड्रॉइंग्स जब आप कैपिटल अकाउंट बनाएँगे बाय सैलरी तो लिखेंगे लिखेंगे। टू ड्रॉइंग जब आप ए का लिखेंगे तो टेन बी का लिखेंगे तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड पाँच हज़ार सैलरी भी निकाल ली और ढाई हज़ार ये भी निकाल लिया। याद ही राम लक्ष्मण वाला क्वेश्चन था? अड़तालीस हज़ार रुपए सैलरी थी, याद होगा कुछ लोगों को four thousand into twelve forty eight और बीस हज़ार रुपए उन्होंने विड्रॉल किया था तो राम में सिक्सटी एट लिखा था और लक्ष्मण में कितना लिखा था? ट्वेंटी लिखा था। चार परसेंट के हिसाब से आठ आठ सौ इंटरेस्ट आया था। खैर मेरे को इसलिए याद रहता है बिकॉज़ मैं एक ही के साथ रिश्ता निभा रहा हूँ। आपके ढेर सारे हैं वेस्टेड इंटरेस्ट इसलिए आप लोग भूल जाते हैं।
By salary five thousand five thousand ही जाए।
हाँ वो तो वैसे ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं है। फिफ्टी थ्री चिल्ड्रन आसान है। नेट प्रॉफिट इज़ पाँच लाख। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है children one ten hundred thousand पचास हज़ार।
सॉरी पांच हजार, फाइव थाउजेंड, इस पे होगा टेन थाउजेंड और इस पे होगा फिफ्टीन। सैलरी हो जाएगी one lakh twenty thousand. Ten percent of net profit children, पचास हजार रिजर्व में ट्रांसफर होगा और five percent of net profit, तो इट इज पांच lakh into five upon one zero five. Okay, that's it. Anshul and Asha. Anshul being non working partner आठ लाख लगाया, Asha being working partner did not contribute. ठीक है, आठ लाख का पांच परसेंट कितना होता है बच्चों? फोर्टी थाउजेंड। और सैलरी मिलेगी वर्किंग पार्टनर को दो हजार पर मंथ, तो साल भर की कितनी हो गई? Checkout. By PL net profit brought down thirty two children, to interest on capital forty and to salary how much? Twenty four. समझ गए? बस इजी है। जोरावर सिंह। चलिए, by PL net profit brought down value is one fifty five five hundred, to salary twenty four twenty four मिला के कितना आ जाएगा? फोर्टी एट। सेल्स है पचास लाख की children, if I am not wrong, one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh. पचास लाख का दो परसेंट कितना हो जाएगा? अरे पचास लाख का दस परसेंट कितना होता है? पांच लाख। एक परसेंट कितना होगा? पचास हजार। तो दो परसेंट कितना होगा? एक लाख। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल छब्बीस हजार, सोलह हजार और दस हजार। कुछ बोलेंगे इतना तेज कैसे कैलकुलेट होता है? मैथ्स की क्लास में टेबल ना रटने में मार बहुत खाए थे ना, और आप लोग तो टेबल कभी रटे ही नहीं। तो पचास तक का टेबल अगर आपको आता हो तो कैलकुलेशन आप मेरे से भी तेज करेंगे। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पांच परसेंट हो गया बच्चों। ड्रॉइंग्स पे कितने परसेंट है? पांच। मैं जैसे ही पढ़ता हूँ कॉन्सेप्ट साथ साथ फाइल अपने आप ओपन होने लगती है। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग है, कुछ नहीं लिखा तो हाफ ईयर, तो साठ हजार रुपए ईच पार्टनर की ड्रॉइंग थी। दस परसेंट होता है सिक्स थाउजेंड। आपको कितना चार्ज करना है? पांच परसेंट। पांच परसेंट होता है तीन हजार, इसका भी आधा करेंगे फिफ्टीन हंड्रेड। तो फिर से चेक कर लीजिए। By PL net profit brought down एक लाख पचपन हजार पांच सौ। बाय आयोडीन का नमक फॉर कबीर, जोरावर सिंह एंड पारुल, तीनों को मिला के पंद्रह पंद्रह सौ के हिसाब से कितना आया? पैंतालीस सौ। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल छब्बीस सोलह दस, तो छब्बीस और दस छत्तीस, दस छियालीस और छह बावन हजार चल रहा, बावन हजार। कमीशन आएगी एक लाख और ten percent of the divisible profit, ये शायद वन सिक्सटी होगा if I am not wrong. One sixty में वन फिफ्टी टू गायब कर दो तो कितना बचा? आठ हजार। इसका टेन परसेंट कितना आ जाएगा? आठ सौ। I hope so calculation कोई गलत तो नहीं हो गया, इतना कम पैसा रिजर्व में रख रहे हैं। छब्बीस हजार, सोलह हजार और दस हजार, फिफ्टी टू, एक पचपन पाँच सौ प्लस पैंतालीस सौ, एक साठ, एक मिनट चलिए, कुछ गड़बड़ हो गया। Just hold on, just hold on. Interest on capital is correct. Sales पे कमीशन कितनी आ रही है चलन?
वन लाख
वन लाख, ये भी ठीक है। और what was coming as salary? Forty eight thousand. अब ध्यान से सुनिएगा, आपका टोटल प्रॉफिट एक पचपन पांच सौ प्लस पैंतालीस सौ, ये सब मिला के कितना हो पा रहा है? वन सिक्सटी। पांच लाख बीस हजार का इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितने परसेंट है? पांच परसेंट, छब्बीस हजार। तीन लाख बीस हजार का पांच परसेंट सोलह हजार। यहाँ पे आ गई प्रॉब्लम चिल्ड्रन। प्रॉब्लम इज दिस, बिना पैसा हुए दनादन खर्च किए जा रहे थे, औकात पे चले आते हैं।
ये उन्होंने क्रेडिट डेबिट से ज़्यादा
चलिए वापस हैसियत पे चले आते हैं। सैलरी का अमाउंट कितना है चिल्ड्रन? फोर्टी एट। फोर्टी एट नहीं लिखूंगा मैं, अरे मेरी मर्जी। ट्वेंटी फोर एंड ट्वेंटी फोर, ठीक है। कमीशन कितनी है इसकी? One lakh. Interest on capital कितना है? Twenty six, sixteen and ten. तो सर अब करना क्या है, आपको थोड़ी सी अकल लगानी है, और अकल कुछ ऐसे लगानी है। कबीर को, जोरावर को और पारुल को क्या क्या मिलना है children? Interest on capital, salary and commission. कुल आपके पास कितने पैसे हैं? One lakh sixty thousand. Interest on capital Kabir का कितना है चिल्ड्रन? ट्वेंटी सिक्स, इसका कितना है? सिक्सटीन, और इसका कितना है? टेन। सैलरी किसको किसको मिल रही है? कबीर एंड जोरदार को, जोबार, जोरावर को। और कमीशन किसको मिल रही है? पारुल को। कितनी? वन लाख। तो इन टोटल अगर बात करें, दो रेम्यूनरेशन कबीर के हैं, दो जोरावर के और दो पारुल के हैं। और क्या लिखा है? टेन परसेंट ऑफ द, पहली बात तो कोई डिविजिबल प्रॉफिट आएगा ही नहीं यहाँ पे, समझ में आ गया? सारे रेम्यूनरेशन को आप टोटल कर लें जरा और मेरे को वैल्यू बताएं टोटल क्या आ रही है। Please total up all the remunerations. सारे रेम्यूनरेशन यही तो है मिला के दो लाख है। और हमारे पास पैसा कितना है children? One sixty. How much money do we possess? Eighty percent. सवाल आसान तरीके से करने का तरीका आपको बता रहा हूं। दो लाख रुपए का ठेका आपने ले लिया है, है आपके पास सिर्फ वन सिक्सटी, कितना दे सकते हैं? सिर्फ एटी परसेंट। तो डिफिकल्ट तरीका सॉल्व करने का क्या होगा? Twenty six is to twenty four is to sixteen is to twenty four is to ten is to one lakh में इसको डिवाइड करें। नहीं सर यही सही था। गॉट इट? तो अपना पीएल अप्रोप्रिएशन चेक करें सारे बच्चे। By PL net profit brought down, by interest on drawing सबने लिख दिया। चलिए डेबिट साइड में आप लिखेंगे बच्चों To interest on capital Kabir, Zorawar and Parul. To salary for Kabir and Zorawar and to commission for Parul. 80% से ऊपर आप दे नहीं सकते हैं। कितना? 80%। तो 1 लाख जिसकी कमीशन थी we can give only 80,000। जिसकी सो कॉल्ड सैलरी 24,000 थी बच्चों, हम सिर्फ उसको 80% दे पाएँगे। How much? 19,200 and 19,200, ये आ जाएगा 38,400। Mark this as a super important question. ठीक, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जिसका 26,000 था, we can give 80%, 20,800। जिसका 16,000 था उसे दे पाएँगे 12,800, और तीसरे वाले का कितना 10,000, इसको दे पाएँगे सिर्फ 8,000। सो 20,800 प्लस 12,800 प्लस 8,000 कितना हो गया चलो 41,600। सैलरी कितनी दी थी 38,400 और 80 आ गया दोनों साइड 160 160, समझ में आ गया? बट ऐसे ही क्वेश्चन अगर एग्जाम में आते हैं तो बच्चे सोचते हैं अरे बड़ा आसान क्वेश्चन है, और बाद में डिविजिबल लॉस निकाल लेते हैं। और अगर आपको कोई बात याद नहीं होती अप्रोप्रिएशन वाली, तो आईएससी वाले बच्चों को इस तरह के क्वेश्चंस अब तो नहीं आते इतने बड़े बड़े क्वेश्चन, बट आईएससी में 6-8 नंबर के पूछे जाते थे। सीबीएसई में फंडामेंटल में कभी इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं आया। What it clear? क्योंकि फंडामेंटल क्वेश्चन बनता ही 6 नंबर का था, 6 नंबर में बच्चे एग्जाम थोड़ा निकालेंगे। बट खतरा कहाँ महसूस होगा? सीयूईटी में, सीए फाउंडेशन में। ऐसा ही क्वेश्चन दे देंगे और कम से कम 5 क्वेश्चन इसके ऊपर बेस कर देंगे। पूछेंगे what will be the amount of divisible profit, 3 values दे देंगे, एक में 0 लिख देंगे, आप कहेंगे नहीं ऐसे थोड़ा होगा। तो अगर आपने मेंटली इतना कैलकुलेशन कर लिया तो आप क्लियर हो गए कि डिविजिबल प्रॉफिट तो कुछ आएगा ही नहीं, झट से 0 मार्क कर लें। समझ में आ गया? What will be the amount of commission, अरे बड़ा आसान है, 1 लाख लिखो, 1 लाख, 1 लाख का ऑप्शन होगा वहां पे, 80,000 का भी ऑप्शन होगा, खोपड़े में बात गई, तो इसलिए बहुत ध्यान से सॉल्व करना पड़ेगा। चलिए समझ गए इसको, चलें आगे। तुषार जी कोई क्वेरी, गीतिका जी कोई क्वेरी, वान्या जी कोई क्वेरी?
No.
Understood this? चलो आगे।
Yes sir.
चलिए, अब तक 56 मूवी देखी होगी आपने, स्टारिंग नाना पाटेकर, यहाँ पे प्रॉफिट कितना है बच्चों? Four lakh sixty one thousand less interest on loan. पचास हजार का लोन दिया, छह परसेंट होता है तीन हजार, आधे साल के लिए कितना होगा चलन? पंद्रह सौ रुपये। Twenty percent profit before charging interest on drawing, but after making appropriation was to be transfer to general reserve. बात की बात है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल इज बारह परसेंट, इसे चौबीस हजार मिलेगा और इन्हें कितना मिल जाएगा बच्चों? एटीन थाउजेंड रुपीज। इसकी सैलरी साठ हजार रुपए और इसकी सैलरी नब्बे हजार रुपए। इनकी कमीशन हो जाएगी सत्रह हजार पांच सौ। एक पचहत्तर तक का प्रॉफिट बटेगा।
सर वो पर क्वार्टर है, एनम नहीं है तो सर फाइव फाइव
हाँ यस, हाँ तो पर क्वार्टर और चार क्वार्टर होते हैं एक साल में, तो बाईस हजार पांच सौ एक क्वार्टर का, तो दो क्वार्टर का पैंतालीस हजार।
सर ये फाइव
कहां पे ये मंथली शब्द जब लिख गया तो कहां से क्वार्टर आ गया? मेरी आंख और दिमाग एकदम सही है, ऑप्टिक नर्व मेरी बहुत बढ़िया है, समझ में आ गया? कुछ लोगों की ऑप्टिक नर्व कट गई है। तो बाईस हजार पांच सौ पर क्वार्टर, दो क्वार्टर का पैंतालीस हजार और तीन क्वार्टर का सड़सठ पांच सौ, चार क्वार्टर का नब्बे हजार रुपए। अरे अर्थमेटिक में मुकाबला कम है लोगों का। मेरे आईसीएसई के पेपर में बावन नंबर की अर्थमेटिक आती थी, मेरा पूरा बावन आता था। एल्जेब्रा ज्योमेट्री अड़तालीस की आती थी तो उसमें चार नंबर आता था बस। कुल मिला के छप्पन नंबर मिलता था मैथ्स में। समझ में आ गया? तो कृपया करके ये तो बहुत सगी वाली है अपनी, इसको तो भूल ही नहीं पाए। चले आगे भाई। तो भाई आपका प्रॉफिट आ जाएगा बाहर four lakh fifty nine thousand five hundred. To interest on capital चौबीस हजार और अठारह हजार, टोटल कितना हो गया बच्चों? टोटल कितना हो गया चौबीस और अठारह? Forty two thousand. To salary ये आ जाएगा एक लाख पचास हजार, टू कमीशन ये आ जाएगा सत्रह हजार पांच सौ। तो बस काम खत्म, प्रॉफिट आ जाना चाहिए आपका। लेट्स कैलकुलेट। फोर सिक्सटी वन में पंद्रह सौ रुपये माइनस कर दिए, फोर फिफ्टी नाइन फाइव हंड्रेड। कुछ इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स तो नहीं है ना? है दस परसेंट का। By interest on drawings, drawings की वैल्यू थी एक लाख और बारह हजार पांच सौ। एक लाख का दस परसेंट दस हजार, आधे साल के लिए पांच हजार, और ये आएगा छह हजार दो सौ पचास। तो it is eleven thousand two hundred and fifty. Credit total is four lakh seventy thousand seven hundred and fifty, जिसमें से आप उड़ाएंगे forty two thousand, one lakh fifty thousand and seventeen thousand five hundred. आपका प्रॉफिट आएगा two lakh sixty one thousand two hundred and fifty. How to divide this? बड़ा आसान है, चल रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि आपको one lakh seventy five thousand तक का जो प्रॉफिट है वो किस रेशियो में डिवाइड करना है?
कैपिटल और उसके ऊपर इक्वली। तो भाई 175 इसमें से हटा दें, 86,250 जो है ये इक्वली बटेगा। कितना कितना सर? 43,125 एंड 43,125। बोलिए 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 ना जी। हाँ तो दिया तो दिया तो पचास हजार का छह परसेंट कितना होता है? तीन हजार। आधे साल का कितना होगा? पंद्रह सौ। तो ये मुर्गी का अंडा माइनस किया क्या मैंने? फोर सिक्सटी वन में पंद्रह सौ माइनस किया तो four fifty nine five ninety तो आएगा। यहाँ पे लिखा है एक्स गेव पचास हजार एज लोन, पचास हजार इंटरेस्ट नहीं है, पचास हजार लोन है, तो उस पर छह परसेंट कितना हो गया? तीन हजार। ठीक, और फर्स्ट अक्टूबर को दिया है तो आधे साल का इंटरेस्ट पंद्रह सौ, तो माइनस तो कर दिया। ठीक, और एक पचहत्तर को डिवाइड करेंगे आप सो कॉल्ड कैपिटल के रेशियो में, तो ट्वेंटी is to fifteen का रेशियो क्या बनेगा बच्चों? फोर फाइव जा, सॉरी फाइव फोर जा एंड फाइव थ्री जा। तो एक लाख पचहत्तर हजार को फोर is to seven में डिवाइड करेंगे, वाई को मिलेगा पचहत्तर हजार रुपए और एक्स को मिलेगा एक लाख। तो टोटल एक्स का प्रॉफिट हुआ one forty three one twenty five और वाई का आ जाएगा one one eight one twenty five. समझ गए? कोई मिसमैच आ रहा है? कोई मिसमैच है आंसर में? जनरल रिजर्व, अरे बाप रे बाप, उसको तो भूल ही गए। कहां पे था जनरल रिजर्व? हाँ ट्वेंटी परसेंट। चलिए रुक जाइए, मिटा देते हैं। चलिए रुक जाइए, जनरल रिजर्व चिल्ड्रन, जनरल रिजर्व निकालने पहले क्या कंडीशन दी थी हमको जनरल रिजर्व की क्वेश्चन ने? Twenty percent of the profit before interest on drawing, मतलब four fifty nine five hundred की वैल्यू को आप लेंगे, इसमें से माइनस करेंगे फोर्टी टू थाउजेंड रुपीज का what, forty two thousand rupee क्या माइनस करेंगे? कुछ भी नहीं। फोर्टी टू थाउजेंड क्या था? एक तो आधे लोग तो मौज मारने आ गए क्लास में बिना होमवर्क करके। कोई बात नहीं, वो लोग बिल्कुल परेशान ना हो, कंपार्टमेंट नहीं जैसे दलितों के लिए बनाया गया है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, फिर एक लाख पचास हजार क्या माइनस करेंगे? सैलरी, और कमीशन क्या माइनस करेंगे?
Five.
ढाई लाख रुपए आएगा बच्चों। कितना आएगा? ढाई लाख। तो पिछली बार अच्छा वो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जुड़ा था, इस ढाई लाख का बीस परसेंट कितना होता है?
ढाई लाख का बीस परसेंट कितना होगा भाई? फिफ्टी थाउज़ेंड तो पचास हज़ार जनरल रिज़र्व में आप ट्रांसफ़र कर देंगे। चलें प्रॉफिट कैलकुलेट करें। This was the total of credit उसमें से ये सारा डेबिट माइनस कर दो। Let's see four lakh seventy thousand seven hundred fifty minus forty two thousand minus one fifty minus seventeen five hundred minus पचास हज़ार। हाँ। अब हैसियत वाला प्रॉफिट आ गया। दो लाख ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, जिसमें से एक पचहत्तर किस रेशियो में बटेगा सबको क्लियर हो गया? और बाकी का सो कॉल्ड छत्तीस हज़ार दो सौ पचास रुपए this will be divided equally अठारह एक सौ पच्चीस एंड अठारह एक सौ पच्चीस। नहीं, इसमें फिर वो वाली वैल्यू जोड़नी पड़ेगी ना। तो अठारह एक सौ पच्चीस में जब आप पचहत्तर हज़ार जोड़ेंगे तो वाई अंकल को टोटल कितना मिलेगा चिल्ड्रन? Ninety three one twenty five. अब मैच कर रहा आंसर से? चलिए वेरी गुड, मतलब सारे आंसर सही थे, मैंने बहुत बढ़िया पढ़ाया था, सब आ गए। चलिए इसके बाद तो आपके पास्ट एडजस्टमेंट और गारंटी है, ये अगले लेक्चर में टेकअप किए जाएँगे। समझ में आ गया बच्चों? चलिए connecting for IED for CBSE as per schedule.